अब हम बात कर रहे हैं एक सम की, सम की नहीं, एंट्रीज की, जहां पे अगर प्रीमियम हो तो हम कैसे Share Capital के लिए एंट्री करेंगे, ठीक है, Accounting For Share Capital. अब प्रीमियम है, प्रीमियम का मतलब क्या होता है? जितना भी फेस वैल्यू है शेयर का उसमें एड ऑन करके एक्स्ट्रा पैसा मांगा जा रहा है, क्योंकि कंपनी की साख, कंपनी की गुडविल इतनी अच्छी है कि आप दस रुपए का उसका शेयर बीस में, पचास में, सौ में, हजार में भी लेना चाहते हो, सोचो तो ऐसा है। तो जो फेस वैल्यू है, जो नॉमिनल वैल्यू शेयर पे जो वैल्यू लिखी हुई है उससे कहीं ज़्यादा आप दे रहे हो, जो ज़्यादा आप दे रहे हो वही प्रीमियम है, वो कंपनी की गुडविल के कारण है, बट हाँ देना पड़ता है, ठीक है, आप ले रहे हो शेयर तो देना ही होगा। इसकी एंट्री कैसे करेंगे? मान लो दस रुपए का शेयर है और आप दो रुपए एक्स्ट्रा ले रहे हो तो आप बारह रुपए ले रहे हो, तो this two rupees is called S P R. इसे हम बोलते हैं securities premium reserve, securities premium reserve, ध्यान रखना है। इसकी एंट्री कैसे होगी? हमने इससे पहले देखा कि शेयर, जब हम शेयर इशू करते हैं तो अगर फुल एंड फाइनल सेटलमेंट साथ में ले रहे हैं, एक साथ ले रहे हैं तो क्या एंट्री थी, पार्ट्स में ले रहे हैं तो क्या एंट्री थी, हमने पार्ट्स में देखा। तो मान लो ये दस रुपए को भी हम पार्ट्स में ले रहे हैं, तीन पार्ट में ही, थ्री फोर थ्री। हाँ, अब प्रीमियम ज्यादातर करके, I am not saying every time, ज्यादातर मतलब पचानवे परसेंट ये होता है कि जो प्रीमियम है वो अलॉटमेंट के साथ मांगा जाता है, एप्लीकेशन फर्स्ट कॉल के साथ नहीं। ना दिया हो कि किसके साथ लेना है तो अलॉटमेंट के साथ ही लेना है, ऐसा समझे। तो ना दिया हो कि कहाँ किस किस अमाउंट के साथ मैं प्रीमियम लेने वाला हूँ तो अलॉटमेंट के साथ ही लेने वाले हो आप, लेकिन दिया है स्पेसिफिक तो फिर तो पता ही है आपको कि कहाँ ले रहे हो आप। जहां भी प्रीमियम है, अगर बाई चांस प्रीमियम आपने एप्लीकेशन में ले लिया है, आपने एप्लीकेशन में ले लिया तो क्या एंट्री होगी, मैं आपको वो एंट्रीज बता रही हूँ, ठीक है। सबसे पहले प्रीमियम की एंट्री होती क्या है? प्रीमियम की एंट्री होती है सबसे पहले रिसीव्ड की, सॉरी एप्लीकेशन की एंट्री। प्रीमियम की एंट्री एप्लीकेशन में क्या होती है, तो यहाँ पे शेयर एप्लीकेशन, ये याद है हमको? यस, तुम्हें तो याद ही है, अच्छे से करते हो आप, मुझे पता है। बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, हमने ये वाली एंट्री पढ़ी थी, एप्लीकेशन रिसीव्ड हुई है, इसे ट्रांसफर कर रहे हैं share application to share capital, share capital में ट्रांसफर कर रहे हैं। अब अगर प्रीमियम है एप्लीकेशन के टाइम पे, प्रीमियम है एप्लीकेशन के टाइम पे, तो ध्यान रखना है, तो ये प्रीमियम यहां आएगा, securities premium reserve, S P R will write reserve, ठीक है। तो ये हम लिख रहे हैं एस पी आर। अगर प्रीमियम है एप्लीकेशन के टाइम पे तो आप पैसा जो रिसीव करोगे उसमें से ट्रांसफर करोगे कैपिटल में और एस पी आर में। अगर अलॉटमेंट में है प्रीमियम तो आप एंट्री कैसे करोगे? अलॉटमेंट में है अगर प्रीमियम तो आप ड्यू के टाइम पे जब आप अलॉटमेंट मांग रहे हो तभी प्रीमियम को दिखा दोगे। सो यहाँ share allotment to share capital, इसके साथ ही आप प्रीमियम दिखा दोगे। सी यहाँ पे कि मैं मांग रहा हूं, कितने मांग रहा हूं, ये एसपीआर आप जो मांग रहे हो अलॉटमेंट में वो कैपिटल का भी है और प्रीमियम का भी है, एंड देन रिसीव्ड एंट्री जो हमारा पेमेंट आएगा, है ना। तो पेमेंट जो आएगा वो यहाँ पे बैंक टू शेयर अलॉटमेंट, ठीक है। ज्यादातर अलॉटमेंट में ही प्रीमियम होता है, कुछ ना दिया हो तो भी अलॉटमेंट में ही प्रीमियम होता है। तो ये एंट्री होती है ड्यू के टाइम पे लिख देते हैं कि भाई एसपीआर मांग रहे हैं और हमें रिसीव हो जाता है। तो मतलब ये देखना है कि कहाँ है, किस एंट्री में प्रीमियम आ रहा है, ये अब डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पर हम अलॉटमेंट में मांग रहे हैं तो हम प्रीमियम यहाँ पे नहीं दिखाएंगे, ये वाला दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप दिखा दोगे एप्लीकेशन के जो थ्री रुपीज आप मांग रहे हो, तीन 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 तीन, यहाँ पे तो है नहीं अभी, ये चार रुपए आप मांग रहे हो प्लस छः रुपए मांग रहे हो आप यहाँ पे, चार रुपए आप कैपिटल के अलॉटमेंट से और एसपीआर के दो, इस तरीके से दिखाओगे, ठीक है। तो छः आपको मिले छः, ठीक है। अब शेयर फर्स्ट कॉल के टाइम पे अगर प्रीमियम है तो हम कैसे दिखाएंगे? सो ये है शेयर फर्स्ट कॉल, अब यहाँ फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी लिख सकते हो आप, and final call to share capital. अभी मैंने बताया ड्यू एंट्री में ही प्रीमियम मांग लेना है, ड्यू एंट्री में ही प्रीमियम मांगना है अगर प्रीमियम आप इस पर्टिकुलर पार्ट में मांग रहे हो, एसपीआर, ठीक है, सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व पूरा लिखना है तुम्हें। तो ये हम यहाँ नहीं मांग रहे हैं, इसलिए मैं तो सिर्फ बता रही हूँ कि कहाँ पे लिखना है, अगर कहाँ पे आ जाए तो, किस पार्ट में आ जाए तो। Same again bank account debit to share first and final call, first call ऊपर लिखा मैंने इसलिए फर्स्ट कॉल ही लिख रही हूँ, ये रिसीव्ड एंट्री हो गई। तो समझ आ गया, अगर प्रीमियम मांगते हैं तो क्या करना है, कैसे डालना है, ये एप्लीकेशन में, ट्रांसफर की एंट्री में, अलॉटमेंट, फर्स्ट कॉल किसी भी एंट्री में, ड्यू एंट्री में, ठीक है। तो याद रखना है securities premium reserve, this is how we are going to write the entries. अब देखते हैं ओवर सब्सक्रिप्शन।